बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये क्लास सेवन का बुक है, जिसका एट चैप्टर है। आज आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे पहला रेलवे इंजन के बारे आज हम लोग थोड़ा और अच्छे से पढ़ेंगे। सड़कें, सवारियाँ, कान, सुधार, मुसाफिर, साइंस, अरसा, अमल, धुआँ, डिब्बे। सैकड़ों साल पहले आजकल की तरह तेज़ रफ्तार सवारियाँ जैसे बस, ट्रक, कार, मोटरसाइकिल, रेलगाड़ी, हवाई जहाज़ वगैरह नहीं थी। लोग पैदल या घोड़ा तांगा या बैलगाड़ी या हाथी वगैरह पर सवारी करते और एक जगह से दूसरी जगह जाते। उस वक्त आजकल की तरह पक्की और चिकनी सड़कें भी नहीं होती थी। एक जगह से दूसरी जगह पहुँचने में बड़ी परेशानियाँ उठानी पड़ती थी। धीरे धीरे साइंस तरक्की करती गई नई नई चीज़ें ईजाद होने लगी। साइंसदानों ने आमदोरफ्त के नए ज़राए की दरियाफ्त शुरू की। साइंसदान जो थे, वो नए नए ज़राए की खोज करते रहते थे। आज इंसान के पास ऐसी तेज़ रफ्तार सवारियाँ हैं जो कुछ ही घंटों में कहीं से कहीं पहुँचा देती है। रेलगाड़ी भी इस ज़राए में से एक ख़ास ज़रिया है। दो सौ सा, साल से भी ज़्यादा अरसा गुजरा। जेम्स वाट नाम का एक अंग्रेज़ लड़का था। उसका दिल पढ़ने लिखने में नहीं लगता तो वो इधर उधर बैठा रहता था। जेम्स वाट नाम का एक अंग्रेज़ लड़का था जिसका दिल पढ़ाई में नहीं लगता और अपना टाइम ऐसे ही पास करते रहता था। एक दिन जेम्स वाट अपने बावर्ची खाने में बैठा चाय पका रहा था। देखो, चाय पका रहा है। इसने चूल्हे पर रखी हुई केतली में से भाप निकलती हुई देखी। भाप बार बार ढक्कन को ऊपर उठा रही थी और बाहर निकल रही थी। वो इस अमल को बहुत देर तक देखता रहा। वो इस अमल को बार बार बहुत देर तक देखता रहा। उसने ढक्कन पर कोयले का एक टुकड़ा रख दिया ताकि भाप के ज़रिए ढक्कन ना उठे। उसके दिमाग में एक ख्याल आया। उसने कोयला का टुकड़ा उठाया और ढक्कन के ऊपर रख दिया ताकि ढक्कन बार बार नहीं उठे। लेकिन कुछ ही देर में भाप ढक्कन को भी उठाकर बाहर निकलने लगी। जेम्स वाट ने इस पर गौर किया तो उसकी समझ में आया कि भाप में बड़ी ताकत है। वो खुशी से बोल उठा, देखो देखो, भाप ढक्कन को बार बार उठा रही है। भाप में बड़ी ताकत है। वो भाप की ताकत पर तजुर्बे करने लगा और अपना ज़्यादा वक्त अपने वालिद के कारखाने में गुजारने लगा। उसके वालिद बढ़ई का काम करते थे। बड़े होकर जेम्स वाट ने एक इंजन बनाया जो भाप की ताकत से चलता था। इस इंजन से कान से कोयला, यानी कोयले का जो कान होता है, कारखाना होता है, उस कान से कोयला निकालने जाने लगा और ज़मीन से पानी खींचने का काम लिया जाने लगा। इंजन गाड़ी नहीं खींचता था। उस वक्त जेम्स वाट ने जो भाप का इंजन बनाया था, उस वक्त ये गाड़ी खींचने काम नहीं करता था, सिर्फ कोयले के कान से कोयला निकाला जाता था और ज़मीन से पानी खींचने का काम किया जाता था।
ये पिक्चर देखिए। जेम्स वाट स्कॉटलैंड में 19 जनवरी 1776 ईस्वी को पैदा हुआ था। कब पैदा हुआ था? 19 जनवरी 1776 ईस्वी को। कहाँ पैदा हुआ? स्कॉटलैंड में। जेम्स वाट के इंजन से मुतल्लिक तजुर्बे जारी रहे और रिचर्ड ट्रेविथिक ने गाड़ी खींचने और पहियों पर चलने वाला पहला इंजन बनाया। पहला इंजन किसने बनाया? रिचर्ड ट्रेविथिक ने। ये इंजन बहुत ज़ोर की आवाज़ करता था, इससे धुआं और आग निकलते देखकर लोग डर जाते। कुछ दिनों बाद रेल की पटरियां बनी और पटरियों पर चलने वाले इंजन बनाने की कोशिश होने लगी। पटरियों पर चलने वाले इंजन को बनाने वाला सबसे पहला शख्स जॉर्ज स्टीफेंसन था। शुरू में ये इंजन कोयला, पत्थर, आटा वगैरह सामान ढोने के काम में लाया गया। इसमें मज़ीद सुधार करके सवारी गाड़ी खींचने का इंजन तैयार कर लिया गया। थोड़ा और उसको मॉडिफाइड करके, सुधार करके और उसमें सवारी भी खींचने का काम किया जाने लगा। इसमें कुछ डिब्बे भी जोड़े गए जिसमें लगभग 600 मुसाफिर बैठे थे। इस गाड़ी की रफ्तार 20 किलोमीटर फ़ी घंटा तकरीबन थी। इसे देखकर लोग हैरान रह गए कि इतनी स्पीड गाड़ी। आजकल ज़्यादा ताकत वाले रेलवे इंजन बनाए जाते हैं। ये कोयले से नहीं बल्कि डीजल या बिजली से चलते हैं और दर्जनों सैकड़ों डिब्बों वाली रेलगाड़ियों को बड़ी तेज़ी से खींच कर ले जाते हैं। इन गाड़ियों से रोज़ाना हज़ारों मुसाफिर अपना सामान इधर से उधर ले जाते हैं, लेकिन जेम्स वाट और जॉर्ज स्टीफेंसन को उनके कारनामों के लिए भी कभी नहीं भुलाया जा सकेगा। वो इसके मौजिद है, ईजाद करता है, इसलिए इनका नाम हमेशा याद रखा जाएगा।